शिशु स्वास्थ्य संकेत में सुधार के लिए मध्य प्रदेश सरकार द्वारा निरंतर प्रयास किए जा रहे हैं। राष्ट्रीय स्वास्थ्य मिशन द्वारा बाल मृत्यु दर को कम करने के लिए प्रदेश में विभिन्न नीतियों का क्रियान्वयन किया जा रहा है, जिसके चलते मध्य प्रदेश में भी कार्यक्रमों के जरिए बाल मृत्यु दर को कम करने का प्रयास किया जाएगा। इसी पर देखिए हमारी यह खास रिपोर्ट।
प्रदेश में प्रतिवर्ष दस्तक एवं सांस अभियान का आयोजन किया जाता है। मध्य प्रदेश स्वास्थ्य विभाग द्वारा 12 नवंबर से सांस अभियान व्यापक स्तर पर चलाया जाएगा, जिस पर आशा कार्यकर्ता, एएनएम के सदस्य डोर टू डोर संपर्क करेंगे। बाल मृत्यु दर कम करने के लिए यह अभियान चलाया जा रहा है। पाँच साल से कम बच्चों को होने वाली संबंधित बीमारियों के लिए लोगों को जागरूक भी किया जाएगा। स्वास्थ्य मंत्री डॉक्टर प्रभुराम चौधरी का कहना है कि 12 नवंबर से यह अभियान व्यापक तौर पर चलेगा। वहीं मानसिक स्वास्थ्य सेवाओं को आम लोगों तक पहुंचाने के लिए मानसिक स्वास्थ्य के मुद्दों पर जागरूक करने के लिए भारत सरकार राष्ट्रीय मानसिक स्वास्थ्य कार्यक्रम भी चला रही है। मध्य प्रदेश में national tele mental health programme भी लॉन्च किया गया है।
नहीं, आप ये नहीं समझते कि ये मैं आपसे ही पूछना चाहता हूँ कि ये हमारा मध्य प्रदेश की राजधानी है और सबसे ज़्यादा आप देखते हैं कि जो हमारे डिलीवरी होती है, सुरक्षित डिलीवरी हो, बच्चों के लिए भी प्रॉपर रूप से जो हमारे हम कहें एस एन सी यू और P I C U, paediatric intensive care unit, और तत्काल कहीं अब चूँकि ये भोपाल एक बड़ा हमारे जगह है, संभाग इसको कहें, जैसे अगर हमारे पूरे संभाग में बांटे हैं, इंदौर है या gwalior है या जबलपुर है या रीवा है या हमारा भोपाल है, तो भोपाल में एक सुरक्षित प्रसव के लिए एक बड़ा अस्पताल हो जिससे सर्व सुविधायुक्त हो। तत्काल अगर पहुँचे कोई भी व्यक्ति तो वहाँ सारा वहाँ पर ऑपरेशन की भी व्यवस्था हो, डॉक्टर्स भी हों, प्रशिक्षित एक, एक केंद्र भोपाल में बने। तो हमारा ये प्रयास है कि एक जो हमारा काटजू अस्पताल है उसको एक तीन सौ बिस्तर का, जिससे हमारी सुरक्षित मातृत्व, कोई अगर दूसरे ज़िले से भी कभी कोई क्रिटिकल पेशेंट आ जाते हैं तो उनके लिए भी एक बड़ा केंद्र यहाँ पर रहे। भोपाल के साथ साथ आसपास के ज़िलों के लिए भी उसका लाभ मिले, इसलिए वहाँ पर हम लोगों ने अच्छे ऑपरेशन थिएटर, प्रशिक्षित सिस्टर्स, डॉक्टरों की उपलब्धता 24 आवर वहाँ पर ये उपलब्धता रहे, जिससे कि इमरजेंसी में भी कोई पेशेंट आए, जैसे डिलीवरी किसी को करना है, किसी को सीजर की आवश्यकता होती है, और कभी-कभी जो हमारे छोटे बच्चे भी होते हैं, जो जिसको मैंने कहा एस एन सी उसमें रखते हैं, जो न्यूबॉर्न बेबी होते हैं, उनका भी प्रॉपर रूप से इलाज हो, तो उसको एक अच्छा केंद्र बनाने का हमारी तरफ से प्रयास चल रहा है।
सर कब तक कंप्लीट हो जाएगा ये?
प्रक्रिया जल्दी उसकी जारी है और जल्दी ही उसमें हम कर रहे हैं, डॉक्टरों की भी पोस्टिंग कर रहे हैं और वहाँ पर और भी जो इक्विपमेंट की आवश्यकता है उसको भी व्यवस्था पूरी।
बच्चों के स्वास्थ्य से जुड़े इस मुद्दे पर आम लोगों को भी जागरूक करने की कोशिश की जाएगी ताकि बच्चों को थोड़ी भी तकलीफ होने पर उचित स्वास्थ्य लाभ मिल सके। Bureau report, MP news, Bhopal.